नमस्कार दोस्तों स्वागत आप एक नई व्लोग में हो मैं हूं आज फिर से सोनप्रियाग में लास्ट चिर की तरह है। और सेम पीछे से स्टार्ट कर रहे हैं पार्किंग आज हालांकि दो दिन हैं अभी यात्रा में 23 है और यह खुलेंगे 25 को हम दो दिन पहले भी जा रहा है तो कि हमां सब कुछ अच्छे से देकना है अच्छे स करना से आप लोगों के लिए सूट कर ना और समझाना भी है कि कैसे जाना चाहिए क्या-क्या प्रेशानियां साफधानिया बरतनी चाहिए और टिप्स क्या हैं Sum टेक्सी देने के लिए सोन प्रयाग मार्केट में वहां ते टेक्सी मिलेगी और फिर जाएंगे हम चलो जी गारी मिल गई हमें पार्किंग से ही और अल्रेटी खड़ी हुई थी हम बस बैटके जाई रहे हूं यहां से तो टाइम हो रहा है भी नौबज के 20 मिरिट और हम पहुंच चुके हैं गौरी कुंट थोड़ा सा यहां पर मुझे भीडबार सी दिख रही है हालांकि इसमें मोस्ती लोग वो हैं जिनके खचर बगर आया गाड़ी है स्रदालू भी आ रहे हैं जैसे आप पीछे देख रहे ह अंच आप इसका है कियोंकि और पर बहुत खरया है । कि प्रसाशन रोके नहीं अधी हमने यहीं पर होटल ले लिया है गौरी कुट में और यहीं स्टे करने वाले हैं तो सामके टाइम तक पूरा टाइम यह देख रहा है बंदर में कितनी भयंकर भीड़ो रगी है तो यहीं मंदर पर रुपने वाले हैं और बजन कृतन चलना है बाबा की डोली के दर्सन हो गए बहुत अच्छे से और यहीं टाइम करेंगे और सुबह सुबह अरली मॉनिंग निकलेंगे उपर के लिए तो जब भी आप नेक्स टाइम प्लान करें प्रीज इस चीज का ध्यान रखिएगा कि प्रसासन आसानी से उपर नहीं जाने देता है दो दिन पहले हमां प्लान था अब गुद्मर्ण दोस्तों निकल चुके हैं अभी अब गौरी कुंड से और टाइम हो रहा है अभी शे बच के 20 मिनिट और अभी से आप देखांगे गजब सी भीड़ा है कि साड़े शे भी नहीं बज़े हैं अभी छे बच के इवन एक्जाक्ली 23 मिनिट हो रहा है और हम्यां कभी दस मिनिट हुए निकले हुए तबी भी लेकिन बहुत ही लंबी भीड़ लगी हुई है और कुछ लोग जो हमारे साथ वाले थे कुछ हमारे साथ में तेक्षि जो चलना पड़ेगा तो दूस्तों पहुंच गए अभी भीम बली यहां पर लगा हुआ बैनर दोली आने वाली यह क्योंकि और सौप से यहां पर आप स्नैक्स बगएर कुछ ले सकते हैं स्टे कर सकते हैं थोड़ा देर यह है भगवान भीम का मंदिर पर लिखा हुआ को निक दूसर ना किया था इसके दर सलमात सई पुने प्राप्ति होती है तो यहां आप भगवान भीम के दस्कार सकते हैं कि जाए भीम बली मारादी के लिए चलो जी वापस से उसी पॉइंट पर आगए हैं यहां से दो रास्ते करते हैं यह भीम बली से थोड़ा आ गए आते हैं उसके बाद मिलता है और यह थोड़ा सा प्लें टाइप का रास्ता है बट करीब डेड़ क्लोमीटर एक्स्ट्रा पर चलना पड़ता है इससे मुस्ट इस पर घोड़े जाते हैं जिससे की गोड़ों को दिक्कत ना हो हम देखें कि प्लें प्लेंस आए असानी से ऊपर चर स है थोड़ी सी हार्ड चड़ाई बट कोई बात नहीं तो यहां गवर्मेंट ने भी लिख दिया कि तीरत यात्रा का आनंद पैदल यात्रा में ही है इसका मतलब है घोड़े ज्यादा यूज ना करें जब आप बहुत ही नहीं चल पाते कोई आपको बीमारी है तो ही आप घ अधर यात्रा में मजाए ऐसे नजारों को देखते हुए तो हम आगे हैं करीब रामबाड़ाबर और सौप से यहां काफी सारी आधी के आसपास रास्ता हो चुका है क्लियर और टाइम हो रहा है साड़े नो यानि कि हमने तीन घंटे में करीब साथ किलोमेटर क्रॉस किया ह कि दूस्तों यह है पहला क्लेजियर जो कि हम रास्ते में मिलेगा पिछले साल थोड़ा साथ आएस बाहर देखिए बहुत ही जबर जस्त है दोस्तों अभी पहुंचे हैं छोटी लिंचोली पर और यहां से कुछ ऐसा भी हुआ है नीचे एकदम सनो पड़ी हुई है और यहां से नीचे सनो नहीं है यहां से स्टार्ट होगी उपर को सनो सामने पूरा ब्लॉक हो गया अधरवाइस वहां भी यह जो सामने देख रहा है यह चंद्रसला पीक थी सामने की साइड अब तो नह पानाय हमें है यह बड़ी लिंचो लिया इसके पीछे की साइड जाना होगा यह देखो यह परवत मैं दो बार देखा हूं हालांकि यह है नहीं बट यह कहीं नहीं इसका जो सेप है ना वह जो कैलास परवत है उसकी जास लगता है चौकोर सा उपर से थोड़ा सा उपर बा यह बड़ा वाला ग्रेसियर है साइड अगर इसके हागे कोई और नहीं है तो कि दूस्तों अभी आ गये हैं अल्मोस्ट बेस्केंप और यहां हो रहा है स्नोफॉल साइद आपको गोप्रमना देखें बट हो रहा है यह जगए है जहां घोड़े लास्ट रोकते हैं इसके बाद घोड़े सिर्फ वही जाते हैं जिनका सामाना मन उपर छोड़ना होता है यात्रियों के लिए घोड़े यहीं तक आते हैं यहां से करीब दो किलो मीटर है के दारनाथ और अब उतनी ज्यादा चड़ाई नहीं है अलमुस्ट थोड़ा सा जड़ाई है फिर फ्लाइट ऐसे करके है तो चड़ा चड़ना नहीं है बट व्यू देखो क्या ही जवर्जस्त हो रखा है और सुनो फॉल हो रही है यह बढ तो हमें हो गए करीब साड़े साथ गंटे आधे गंटे और लगेगा मैं पहुंचने मादा पुना गंटा तो आठ घंटे मानके चलो जिसमें हम पहुंच जाएंगे उपर तक जोस्तों बेस केंप आ गाएं और अब यहां से साइध आपको देख रहा हो जिए जो सैकंड प्लैर है इसके पीछे मंदर देखाई दे रहा है मुझे साइध आपको नहीं देख रहा हो कि वैदर थोड़ा सा राइट हो रखा है पीछे पूरा तो सिर्फ यहां से एक सी डे चुकी है और वियू आप देखो यह लद्दा को फेल कर रखा इतने बहुत ही अल्टीमेट और अभी भी हलका हलका सा सनो फॉल चली रहा है तो सनो कम नहीं होने वाली अब की अपडेट के लिए बता दूं की रिसी केस में यात्रा के जो भी अभी आ रहा है यात्री उनको रोक दिया गया है क्योंकि वैदर अभी ऐसा ही चल रहा है अगले चार पांच दिन में इस लोफ़ान होने वाला है तो यहाँ पर जादा लोगों की वबस्ता नहीं हो सकती दूसरा यहाँ पर भीड़ इतनी हो र रहे हैं या फर इसके बाद के उनको भी थोड़ा थोड़ा करकी छोड़ा जा रहा है रस्ते बन जगए जगए ब्रेक लिया जा रहा है जिससे की एक साथ लोग यहां ना आ जाएं क्योंकि यहां पर व्यबस्ता है सिर्फ दस अजार लोगों की दुखने की और यात्री आ हैं करीब करीब 25,000 इसलिए पर साथ में इसको रोग रहा है साथ में आप देखो फ्रोजन लेक यह लेक है इच्छे साल एकदम पूरी तालाव था यह और अभी जमी हुई आपको देख रहा होगा साफ यह जम चुगा है कहीं कहीं थोड़ा-थोड़ा सा जम आ हुआ पाण हो तो अभी हम जा रहा है मंदर साइड रूम मिल गया है यहां पर यह है स्वलगर ओनी कोटेज यह जीम एन की साइड से है तो यहां पर मिल गया हलांकि बहुत बहुत ज़्यादा उपर तक कि हम सोर्स लगाने पड़े तब जाके मिला है सब कुछ फूला क्योंकि और ना त सनो इतनी जादा है कि टेंट रोकी नहीं पा रहा है आप देख रहा है वो छत पर कितनी है दोस्तों यह है वहरो बाबा का मंदर कल जाएंगे आज तो नहीं वहां से जाना होता है टॉप से फिर देखेंगे आप कितना जबर्दस वाला भी आने वाला है ऐसा कोश है भाई यहां का विव एकदम जन्नत हो रखाएं तो सच बता हूं तो मन नहीं कर रहा है कि मैं ब्लॉक सूट करूं क्यूंकि मन है कि बस इसी को देखूं बट आपको भी दिखाना है ओवियसली इतने आई हैं तो आप लोगों को भी दिखाने दिखाना बनता है तो थोड़ा सा टा रही है लेकिन बस यह है कि हां बहुत अर्ली है और टाइम लिमिंटेट था सनोफॉल हो रहा था जिस वजह से कुछ ओपन ही नहीं था रास्ते सारे रखे हुए थे और सनोफॉल भी बार-बार हुए जा रहा था स्नोफॉल हो रहा है अभी भी जैसे बता है मैंने आपको फ पर मैं अपडेट करता रहा रहां चुछां को कि क्या चल रहा है यहां का जिस्थे कि आपको एक आइडिया रहे और उसके लिए आप इंस्सागराम को फॉलो दिना टिल देगा स्क्रीन पर आपको इस्सागराम की आईडी मिल जाएगी कर दोस्तों फाइनली पहुंच गए हैं बाबा के दरनाथ के पास और अभी आप देख रहे हैं सदावाट हो रही है कल सबर पट खुलेंगे क्योंकि दोली भी पहुंच चुकी है और कुछ इस तरह खार न जा रहा है आप देख सकते हैं प्रंगन में अभी सुनो थी जो की हटाई जा रही है और यह बनाई जा रही है लाइन्स के लिए यहां से क्यों लगेंगी तो लाइन तो बढ़िया से होने वाली है पिछली बार बहुत प्राब्लम्स होती क्योंगी स प्रसासन ने इस बार पहले से उसकी तैयारी कर रखी है और अच्छे से बना रहा है यह आप देख रहा है यहां पर एक द्वार बनाया जा रहा है और वहां पर भी काफी सारे फूल पड़े हुए अच्छी कासी फॉज लगी होई है जिससे कि कोई उधर जाए ना परिसान लोग और दूर से हम अभी सूट कर सकते हैं बहुत ही अल्टीमेट लेकिन मैं क्या बयां भी नहीं कर सकता चीजों को इतना अच्छा लग रहा है अब यहां से निकलना मंदर के लिए फटाबट से लाइंड में लगना है तो चार बच जाएंगे अल्मोस्ट ठंडा काफी हो रहा है माइनस त्री डिग्री ऐसा कुछ अभी का मियान से कुछ दखेगा तो है नहीं बट लाइट जल रही है तो कुछ देख रहा है थोड़ा चलते हैं मंदर की ओर दोस्तों टाइम हो रहा है चार पंदरा और हमाला आगा एं-लाइन में आप देख सकते हैं दरबार एक दम सच्च चुका है सिक्स ट्वेंटी का टाइमिंग है जब कपाट खुलने हैं हलांकि थोड़े से लेट खुलते हैं क्योंकि उससे पहले वी आई-पी इंट्री दोती है साइट से या पट खोल भी देते हैं तो एंट्री नहीं मिलती है बाकी लोगों को तो यह तैयारी है और क्यूं आप दे अब दूस्तों टाइम हो रहा है पांच बच के 20 मिनिट और थोड़ा सा ओजाला आ गया अब आप पीछे का व्यू देखो जो कल से छुपा हुआ था बादलों की वज़े से अब एकदम उपन हो चुपा है लाइन की वहीं है जहां हम खड़े हुए थे अभी कुछ भी आग सब कुछ बसूले क्या आप दूद है जहां है जहां थे हुआ है दो पांच थे नहलेगिए हर भार्वादेब माहादेब आ्रहार माहादेब आलाव वी बजड़के आप मेरी ज़ेखे लिए आप अपर ताइम हो रहा है अभी आठ बच के तीस मिनिट और एक इंच पी आगे नहीं हिले हैं जहां पर खड़े हुए थे एच्छाप लही है और हालत अल्मोस्ट वैसे ही हो गाए जैसे कि लाश्ट पर नहीं हम आप ले गाए लेखे हैं और अप तीर थे देख सकते हैं सारे की सारी पॉब्लिक वहां पहुंच गई है वी आई पी जा रहे हैं और वी आई पी आए होंगे वह आएंगे पीछे के गेट से दर्सन करेंगे उसके लिए सब को रोग रखा है और जब खोल भी रहें तो जो इदर दर की पबले का जो बीच में गुश गई है बस वही जाके दर्सन कर पा रहे हैं जो विचारे क्यूं में लगे हैं तीन बजे से चार बजे से उनका कुछ भी नहीं है वो एक इंच भी आगे निवर रहे हैं तो करीब पांच घंटे हो चुके हैं लाइन में लेकिन कोई भी अंतर नहीं है सिर्फ खड़ हुए हैं जो नीन खराब की जो यहां से खड़े हुए हैं मैनत कर रहे हैं सब कुछ वेस्ट है वसाप आओ उठो कभी भी और ताकत लगाओ और घुश जाओ बीच में क्यूं मैं यह चल रहा है देखते हैं वेट करते हैं कितनी देर और लगेगी जाएंगे तो क्यूं से ह और इस बार पिछली बार की तरह वापस नहीं जाएंगे इस बार दर्सन करेंगे चाहे कुछ भी बता रहे हैं तो इस तो ऐसा कुछ चल रहा है सामने और कहीं से भी जहां से मन आ रहा है आप देख सकते हैं किस तरीके से कोई भी जा रहा है अब इस साइड से सामने की साइ दोस्तों अंदर की साइड आया हूं थोड़ा देखते हैं एक बारी क्या चल रहा है प्रगती लाइन में ही है अभी और एक बार समझने के लिए चीज़ है थोड़ा अंदर आया हूं कुछ में करते हैं आप लोगों के लिए तान के लिए रादार के लिए जोड़ा आ आगि जो नार्या यदिए गड़्वा कि बादा प्रपादी आप लोगों का ड़गों आपूंजा इन आरार चीज़ाऊ को बादान के लिए यज़ाग कि तो आप कर दो कि अब आज़ा है दो कि अब आज़ा है पॉर्स के दोस्तों फाइनली पहुंच गए मंदर में और बस अब लशन होने बाले वाद़ा थे जदे हां ठाल्ष पर हर महाय दीं। हुअम हुईच जड़ी हाय लात बात मादाव पंत से दिय करें fantastic hehe जड़ी इन कर देंकि kangal ओ ऐाख तो टाइम हो रहा है एक बज के पजास मिनिट और हम रिटर निकल चुग है यहां से चेक आउट कर दिया है वैदर बापस से वैसे ही हो गया है पूरा धुन्ध हो रखा है धुन्ध नहीं बादल है अक्चली फलके अलके से बहुत ही महीन स्नोफलैक्स हैं तो ऐसे कुछ मोसम चल दाया लगाता है कभी भी सनो गरे सकती है ऐसा को चला है और हलका फुलका गर भी रहा है वैदर के चक्कर में हैली सर्विस भी रुख गई है अभी कोई भी हैलीकॉप्टर बगारा नहीं फ्लाई हो रहा है तो जब भी आप प्लान करते हैं तो आपगे श्तान हो सकता है हो सकता पर नीचे जाना भी कैंसल हो मली या चिस Cinema एप उपर आ रहे है वेदर ठीक है तो आप उपर आ जाएंगे और नीचे जा रहे हैं व्याज फ्राब करना पड़ेगा फिया फिर आपको पैयादा लिया घोडे बागर असे जाना हुआ था मैं आपको वीडियो नहीं दिखाना चाहता बट साइद आपको पताओ कि के दानात में ओपनिंग से एक दिन पहले यहां पर एक हाथसा हुआ था जिसमें एक नए आफिसर थे उनकी डाथ हो गई थी वह पीछी वारी पंकडियों से सर टकरा गया था उनका तो ऐसा क पर तो बिल्कुल भी नहीं जैसा मेरा दो बार का एक्सपरियेंस है ओपनिंग वाले टाइम पर आपको नहीं आना चाहिए रीजन बहुत ज्यादा पबलिक आने लग गई आजकल पहले होता था कि ओपनिंग टाइम पर अगले एक हप्ते तक कोई नहीं आता था रही हर लो बहुत सारी लाइन होती है दरसन नहीं होते भीडभार में जाना पड़ता है और चले भी जाते हो तो दंग से दरसन नहीं होते तो आपको ओपनिंग तो अवाइड करनी चाहिए अटलीस दस दिन तक ओपनिंग के दस दिन तक आप ना आए उसके बाद प्लान करें तो वेस स्लाइट्स का भी जो खत्रा होता है वो बहुत मिनिमल हो चुका होता है और पब्लिक भी उतनी नहीं आती इसको भी आना होता है होटल्स की यहां पर बहुत मारा मारा है डिपैंड करेगा अगर आप सीजन में आ रहा है तो फिर आपको बहुत मुश्किल आने वाली है फिलाल के लिए अगर मैं आपको दिखा पाऊं सामने आप देख रहें कुछ टेंट लगे हुआ हैं पर ना तो यह गौवर्मेंट की साइट से लगाए हुए टेंट हैं इवन यहां पास में भी हैं तो यह गौवर्मेंट के टेंट है तो टेंट मिलते हैं लास्ट में कुछ नहीं होता तो इस सामने GMVN के होटेल से हैं यहां पर भी रेर कोई मिल पाता है बहुत आपको अप्रोच लगानी पड़ेगी या तो आपने बहुत पहले बुक कर दिया है तो ही GMVN मिल पाता है इसके लावा जो होटल से उसके वी rates से एकदम से आस्मान पहुंच जाते हैं जो कि आपको देना पड़ता है तो अगर आप सीजन में आ रहा है तो इस चीज का जरूर दियान रखें सेम आपको खाने को लेकर है खाने के लिए बहुत ज़्यादा चॉइसे नहीं मिलेंगी दो चार ही रेस्टोरंट होते हैं हमारे पीछे में एक नया रेस्टोरंट देख रहा हूँ यह है डोसा पॉइंट उसके पास दोसा नहीं है अभी क्यों मैंगी चोब में जाना से तो ऐसा कुछ रहता है लिमिटेड लिमिटेड सोर्सेज हैं आपके पास खाने के भी और थोड़ा सा कॉस्टलियर है आपके है पर लुमस्तरों आपको यहां प्लान से आरहा है तो आपको प्लान करना चाहिए만 अगर नियुक्र ४ेठ्रोल करें तो एपको पटने वाला है तो अब लास्ट में बात करते हैं कि कैसे आना चाहिए तो आने के लिए all-time favorite मेरा own vehicle अगर आप खुद के वहान से आएंगे तो आपकी जो चीजें हैं कि एक दिन लेट हुए कुछ हुआ तो अब वो अच्छे से प्लान कर पाएंगे खुद का vehicle है कोई problem नहीं रहने वाली है तो first preference आपका खुद का vehicle अगर नहीं है तो आप taxi करके लेकर आजाएए वो भी अच्छा है कि आप अपने एसाप से उसको modify कर सकते हैं आपकी timings को थर्ड है आपका अगर मैं बात करूँ local convince की तो आपको buses मिल जाएंगी easily कोई दिक्कत नहीं है सीजन पर चलती रहती है रिसी के से रुद्रप्राग आई है रुद्रप्राग से आपको यहां के लिए direct buses मिल जाएंगी करीब 4-5 bus मिलती है exact timings मुझे नहीं पता है बट हाँ आपको इसीली मिल जाएगी bus बट bus में क्या होता है कि आपको dependent रहना पड़ेगा कि कितने बज़े bus निकल रही है यहां छोड़ा लेट हो गई रास्ते में क्योंकि जाम लगता है और bus आसानी से निकल नहीं पाती है तो थोड़ा सा उसमें रहता है बाकी कोई इसू नहीं है अगर आप बज़ट ट्रावलिंग करते हैं तो डेफिनिटली आपके लिए bus का options है इसके लाबा गामा बगएर भी चलती है जो बर के लाती है सवारी वाली कमर्सियल तो आप वह भी प्रैफर कर सकते हैं बस से बैटर कहीं नहीं मुझे लगता है कि गामा है इतनी ज़्यादा जाम में नहीं पसेगी बट आप और भी अपनी और वह आपको छोड़ेगी कुछ 50 रुपर लेती है और वह छोड़ेगी आपको गौरी कुंड और गौरी कुंड से फिर आपके पास तीन options होते हैं इवन मैं कहूंगा चार options होते हैं सबसे पहला है हेलिकॉप्टर का आपको हेलिकॉप्टर दो तीन जगह से मिलता है गौरी कुंड से फाटा से एक दो जगह और भी है पीछे गाओं का नाम मुझे एक जक्ली याद नहीं है तो दो तीन जगह है अगर आप ऑन-लाइन चेक करेंगे हैं हेलिकु सर्वेस तो आपको मिल जाए इसके बाद बात करूं मैं आपकी पैदल तो बेस्त है खहर पैदल मैं हमेसरा आपको बोलुगा कि आप पैदल ही जायें अगर आप पैदल नहीं आप आ रहे हैं तो एक पालकी का भी ऑप्सन होता है अगर आप गौड़ा भी नहीं चाहते और घुड़े पर आपको डर और knowledge आप लोगों के लिए कि किस तरीके से आपको आना चाहिए अगर अभी में मैं कोई चीज छोड़ रहा हूँ तो आप definitely मुझसे comment box मा पूछ सकते हैं और immediately मैं उसका try करूँगा कि आंसर करूँगा आपको इसके साथ साथ एक चीज और मैं आपको बोलूँगा कि जितना weather हमें अच्छा लगता है कि हाँ ठीक है बरफ है यह सब है उतना आसान होता नहीं है तो प्लीज जब भी आप आए थोड़ा सा प्लान करके weather देखे सोच समझ के ही आए अगर आप बच्छों को लेके आ रहे हैं कुछ भी है तो अच्छे से प्लान करें उसके बाद ही आए और ऐसे weather में आप जितने हो सकता है मैक्सिम अपनी सर्दियों के कपरे लेके आए तो चलिए निकलते हैं यहां से मिलते हैं आप से अगले ब्लॉग में तब तक के लिए स्वस्त रहें ब्यस्त रहें मस्त रहें जाहिन